exercise 2.2 question 1 work out the following question 1 6 by 10 divide 9 by 108 divide 2 by 5 इस question को पहले हमें एक बार लिखेंगे 6 by 10 9 by 108 divide by 2 by 5 अभी 6 by 10 इडिवाइट को माल्टिप्लाइ में कनभार्ट करेंगे तो ये 108 पर आ जाएगा जाएगा और 9 निछे आएगा निक्सिक भी माल्टिप्लाइ में कनभार्ट करेंगे तो 5 by 2 होगा होज ही चैजल करेंगे is के साथ कैं deal करेंगे तो थ्री ऐएगा इस्को एसकी साथ amat material करेंगे तो फाईफ होगा 5,2 जा 10 और इसको इसकी साथ कैंसल करेंगे तो 5, 2 जा 10 and 5, 4 जा 8. So, इस से ये कैंसल होगा, 5, 1, 3, 1 जा 3, 3, 8 जा 24. So, finally answer होगा 1, ये होगा answer. Same process उस करेंगे, so 7 by 10, divide 7 by 49 होगा, multiply 10 by 1. So, ये 10 की साथ, ये 10 कैंसल होजाएगा, इस 7 की साथ इसको कैंसल करेंगे, 7, 7 जा 49 और इसकी साथ ये कैंसल होगा, final answer होगा 1. 4 by 4, multiply 4 by 64, multiply 4 by 2. So, इस 2 की साथ ये कैंसल होगा, 2 times, इसकी साथ ये कैंसल होगा, 4 की साथ ये कैंसल होगा, force into 16 equal to 64. इसके साथ यह 16 कैंचल होगा 2 1 जा 2, 2 8 जा 16 जो फाइनली आंसर होगा 1 बाइ 8 अभी हम 8 बाइ 10 multiply 9 बाइ 72 multiply 3 बाइ 3 को यह इंगे इसके साथ यह कैंचल होजाएगा और इसके साथ यह कैंचल होगा 8 9 जा 72 जो 9 की साथ 9 जा गैंचल होगा फाइनली आंसर आएगा 1 बाइ 10 question 5 2 बाइ 7 दिवाइट 12 बाइ multiply 12 बाइ 2 इसको सेंस करेंगे multiply में तो यह 8 बाइ 3 होगा यह पर जाएगा यह निचे आएगा so 3 4 जा 12 so 2 एं 2 कैंचल होगा और इसमें यह जो 4 8 होगा 4 इंटो 8 multiply होगा 4 इंटो 8 divided by 7 4 8 जा 32 by 7 so यह एक improper fraction होगा इसको हम mixed fraction में लिखेंगे so 32 को हम 7 से divide करेंगे 7 4 जा 28 इसमें 1 की होगा 12 so 4 होगा so इसका में रिक्सफेक्शन होगा 4 whole 4 by 7 यह होगा इसका अंसर्ड इंट में divide time को हम change करेंगे 6 by 8 divide को multiply लिखेंगे तो 64 उपर आएगा और 8 निचे आएगा एगें इसको multiply करेंगे 6 उपर आएगा 1 निचे आएगा तो 8 एट जा 64 इस 8 के साथ यह cancel हो जाएगा इसमें कोई उपर में रहागा 6 इंटो 6 निचे आएगा 1 का कोई मतलब नहीं होगा कि को divide करेंगे तो इही भिल्लो आएगा so 6 इसका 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 लिखेंगे 3 by 5 इंटो 84 by 7 इंटो 2 by 1 so यह 7 इसके साथ cancel होगा so 7 बान जा 7 next इसमें 14 आएगा so 14 को हम 2 times cancel कर सकते है so 7 इंटो 12 इक्वेल तो 84 अभी इसका वेलू आएगा 3 इंटो 12 इंटो 2 divided by 5 so इसका अगर जब हम multiply करेंगे तो 3 इंटो 12 इक्वेल तो 36 so 36 इंटो 12 इक्वेल तो 72 यह होगा इसका वेलू so 72 by 5 जब हम यह एक improper fraction होगे इसको हम mixed fraction में लिखेंगे तो 72 को जब 5 से divide करेंगे 5 बान जा 5 एक जब 5 माइनस होगा इधर 2 रहेगा और यह 2 निच्छे रहेगा so 5 for the 20 होगा so finally इसका वेलू आएगा remainder 2 so इसका अंसर होगा 14 whole 2 by 5 यह होगा इसका अंसर question 8 में हम ऐसे करेंगे 6 by 7 multiply 4 by 24 इस divide को हम multiply में convert करेंगे तो यह जो denominator है वो numerator जगा पर आएगा और numerator जो है वो denominator जगा पर पर आएगा तो इसको हम इससे cancel करेंगे so 4, 6 आए 24 इस 6 को इससे cancel करेंगे so finally उपर रहेगा 8 नीचे रहेगा 7 so 7 का अगर sorry 8 को अगर हम 7 से divide करेंगे क्योंकि यह improper fraction है इसको हम mixed fraction में लिखेंगे तो 1 times होगा इस 7 होगा remainder 1 होगा so 1 whole 1 by 7 इसका अंसर है question 9 है तो इसको 2 by 9 इसको change करेंगे multiply में so 54 by 3 होगा अभी इसको हम multiply में convert करेंगे तो 3 by 1 होगा इस 3 के साथ यह cancel हो जाएगा और यह 9 के साथ यह cancel हो जाएगा 54 so finally answer रहेगा 2 into 6 equal to 12 इस 12 होगा question 10 इसको हम assess all करेंगे 6 by 7 multiply 56 by 8 multiply 6 by 6 इसके साथ यह cancel हो जाएगा तो यह जो 8 है 8 के साथ इसको हम cancel करेंगे 8 7 the 56 so यह 7 के साथ यह 7 cancel हो जाएगा finally answer रहेगा 6 यह वा इसका अंसर 5 by 9 into 9 by 19 into 13 by 12 इस 9 को इसके साथ cancel करेंगे तो उसके बाद इसमें कोई cancel नहीं होगा तो इसको हम ऐसे लिखेंगे 5 into 13 divided by 9 into 12 इसके साथ इसका multiply करेंगे तो इसका value आएगा 65 next इसको इसके साथ जब multiply करेंगे तो इसका value आएगा 2 to 8 यह बास का answer question 12 इसको इसे करेंगे तो इसमें किसी की भी साथ किसी number को cancel नहीं हो पाएगा cancel नहीं कर पाएगे तो इसलिए हम जो numerator है numerator में जो भी number है उसको multiply करेंगे तो इसमें 3 into 12 होगा क्योंकि 1 की साथ multiply करेंगे तो same ही भी होएगा इसलिए हमने 1 को चोड दिया है next 5 into 5 होगा so 3 into 12 equal to 36 तो इसमें 25 आएगा तो 1 and 1 11 होगा इसका remainder so इसका answer होगा 1 whole 11 by 25 question 12 का answer है 6 whole 6 by 25 6 into 25 equal to 150 150 plus 6 equal to 156 by 25 होगा तो अगर ए question ये value कभी भी कैसे solve करने में नहीं आएगा सायद इस question में ये मानता हूँ कि इस question में थोड़ा wrong होगया question maybe इसका typing mistake होगया सायद इस question में question अगर ऐसे होता तो ये question जरूर answer निकल के आएगा सायद इस question होना सही है था 1 by 5 divided by 5 by 13 divided by 1 by 12 अगर एसा होता तो ये जरू निकल के आएगा 6 times divide कर सकते है तो 150 आएगा तो finally इसका remainder होगा 6 so इसका answer हम ऐसे लेख सकते है 6 by 25 maybe इस question में अगर ये जो 3 है 3 की जगा अगर 13 होता तो ये answer correct हो जाता लेकिन अगर 3 रहेगा तो इसका answer एसे होगा एसे कभी नहीं होगा तो हम चाहिए तो ऐसे भी कर सकते है 4 by 10 माल ये जो divide को change नहीं करेंगे पहले 16 by 10 and 5 by 15 इस ये जो fraction है इस fraction को हम simplest form में convert करेंगे suppose 2 2s are 4, 2 5s are 10 8 2s are 16 so 2 5s are 10 so 5 1s are 5 5 3s are 15 अभी ये simple form में आगया तो 2 by 5 इस divide को multiply में convert करेंगे तो 5 by 8 लिखेंगे क्योंकि 5 उपर जाएगे 8 नीचे आएगे इस divide को multiply में convert करेंगे तो 3 by 1 होगा अभी ये 5 की साथ ये 5 cancel होगा 2 की साथ ये 8 cancel होगा 4 times so 3 by 4 होगा ये होगा इसका answer इसका answer 5 by 1 so इसमें cancel नहीं होगा 15 into 5 लिखेंगे divided by 4 into 4 लिखेंगे 15 into 5 का value होगा 75 और 4 into 4 का value होगा 16 75 को 16 से divide होगा 4 into 16 equal to 64 और इसका value आएगा 1 and 1 11 होगा इसका remainder remainder part में आएगा 11 तो हम इसका answer लिखेंगे 4 whole 11 by 16 इसका answer 8 by 15 multiply 160 के नीचे में 1 है so next time हम ऐसे लिखेंगे 1 को उपर लिखेंगे और 160 को नीचे लिखेंगे 2 1 by 160 होगा multiply by 20 by 10 होगा तो इसमें हम यह करेंगे 8 जो है इसको cancel करेंगे 8 into 20 इसको हम cancel करेंगे बेलु कुछ बचा shift denominator में 15 into 10 बचा और उपर में 1 है तो उपर 1 होगा नीचे 150 हम इसे लिखेंगे 9 by 4 divide को multiply में convert करेंगे तो 32 by 8 इसका विलु आएगा इस divide को multiply में convert होगा 20 by 1 4 को 20 से divide करेंगे तो 5 times मिलेगा इसको cancel करेंगे 4 होगा 9 into 4 into 5 9 forza 36 36 into 5 equal to 180 180 हो आएगा इसका answer question 17 20 by 20 इसको हम multiply लिखेंगे 200 को इसे लिखेंगे 1 by 200 क्यूंकि 200 का मतलब होता है 200 by 1 जब इसको इस divide को multiply में convert करेंगे तो इसको इसे लिखेंगे इसको इसे लिखेंगे 2 by 7 into 2 by 40 into 10 by 1 10 इसके साथ cancel होगा 4 times आएगा 2 की साथ 4 cancel होगा 2 to 2 होगा क्यूंकि 2 to the 4 इसको इसके साथ cancel हो जाएगा 1 by 7 24 by 5 एक बार लिख लेते है 2 by 3 इस question को हम bracket का काम पहले करेंगे तो इस multiply को divide में convert करेंगे 24 होगा 8 by 9 पहले रहेगा into 2 by 3 होगा इसको इसके साथ cancel करेंगे तो 8 3s are 24 अभी इसमें cancel नहीं होगा तो cancel नहीं होनेगा मतलब होगा हम क्या लिख पाएँगे 5 by 9 into 3 equal to 27 into 2 by 3 So इसके साथ multiply होगा 5 to 10 होगा 27 into 3 होगा 81 27 into 3 का मतलब होगा 3 into 7 equal to 21 So 21 का 1 होगा इधर 3 to the 6 6 plus 2 equal to 8 So 81 आएगा इसका इह होगा इसका अंसर 20 So इस question में हम cancel नहीं कर पाएँगे So इसको इसे लिखेंगे 1 into 3 and 4 into 8 into 9 by 2 So इसमें होगा 3 and 32 2 into 2 into 9 So 3 into 9 equal to 27 and 32 into 2 equal to 64 इसका अंसर Question 21 So 3 by 10 into 80 Bracket divided by 9 by 8 So bracket का काम हम पहले करेंगे into 10 equal to 80 So इसमें रहेगा 3 into 8 equal to 24 divide 9 by 8 24 इस divide को हम multiply में convert करेंगे 2 into 8 by 9 So 8 by 9 So अभी cancel क्या होगा 3 into 9 3 into 8 24 So अभी इसमें cancel क्या होगा 8 into 9 64 64 by 3 4 by 3 होगे एक एक इंप्रोपर फ्रेक्शन So इसको हम Mixed Fraction में convert करेंगे So 64 को जब 3 से divide करेंगे 2, 3 to the 6 निच्छे आएगा 4 4, 3, 1 to the 3 So निच्छे होगा 1 So इसका Mixed Fraction होगा 21 whole 1 by 3 यह होगा इसका अंसर 22 So इस Question को ऐसे solve करेंगे 3 by 3 into 1 by 3 Bracket Divide 9 by 10 So इस 3 को 3 की साथ Cancel होगा Finally 1 by 3 आएगा और इस Divide को हम Multiply में convert करेंगे 10 by 9 होगा अभी 1 की साथ 10 multiply होगा तो value 10 आएगा और 3 की साथ 9 multiply होगा तो value 27 आएगा इह होगा असका अंसर 15 आएगा 15 14 पित्ग